Hello everyone, welcome to our channel Nanak education point. Myself Heena takkar और आज हम बात करने वाले हैं management accounting के बारे में। जी हाँ, management accounting का जिसका कोड मैं बता देती हूँ आप लोगों को bcoe 142 है, ठीक है। सो ये जो सब्जेक्ट है इसके जो, अ, management accounting के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपको 100% अपने एग्जाम्स के अंदर दिखाई देने वाले हैं। जैसे कि बच्चों ने अपना रिव्यू शेयर करा कि फर्स्ट ईयर में जो मैम आपने क्वेश्चन बताए थे डिट्टो सेम वही क्वेश्चंस आए थे। सेकेंड ईयर के बच्चों ने भी अपना कॉस्ट अकाउंटिंग का रिव्यू शेयर करा, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आपने देखा, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का शेयर करा। ऐसे ही आपकी ये जो लास्ट है वो management accounting आती है जो कि आपकी लास्ट अकाउंटिंग है जो कि आपके ग्रेजुएशन को कंप्लीट कराती है। तो क्यों ना आओ इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम लोग देख लें जहां से आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर आपको 100% दिखाई देने वाला है। सो आओ फटाफट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को कॉस्ट से रिलेटेड सारे टॉपिक्स को कवर करना है। लाइक आपका कॉस्ट से रिलेटेड कॉस्ट कंट्रोल हो गया, ठीक है, ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। मतलब कॉस्ट से रिलेटेड टॉपिक आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है। कॉस्ट क्या होता है, कॉस्ट को कैसे कंट्रोल किया जाता है, ये आपको अच्छे से आना चाहिए। Cost control very very important है। ये कई बार डिफरेंस में भी पूछा जाता है, कभी, कई बार आपसे शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। तो कॉस्ट वाला कॉस्ट कंट्रोल, सो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था, इसको बिल्कुल भी आपको छोड़ना नहीं है, इसको जरूर से जरूर करके जाना है। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका कॉस्टिंग का। Costing is very very important. Costing का क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा वो मैं आप लोगों को बताती हूँ, जैसे कि स्टैंडर्ड कॉस्टिंग क्या होता है, ठीक है। साथ साथ ये भी बता रही हूँ कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए थे, लेकिन कभी-कभी क्या होता है एग्जामिनर क्वेश्चन को घुमा दे तो भी आप पेपर को अटेम्प्ट कर पाओगे। तभी मैं टॉपिक भी बता रही हूँ, टॉपिक के साथ में जो आपसे पहले पूछा गया था अब इस बार वो भी बता रही हूँ, राइट। तो कॉस्टिंग से रिलेटेड आपको स्टैंडर्ड कॉस्टिंग बहुत अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। एबीसी कॉस्टिंग हो गया आपका, एबीसी कॉस्टिंग ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कई बार ये शॉर्ट नोट में पूछा जाता है, कई बार इसको डिफाइन की मदद से पूछा जाता है, लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम बिल्कुल भी ये नहीं कह सकते कि हम छोड़ के चले जाएं, ठीक है। और आपको मैं एक चीज और बताना चाहूंगी, कॉस्टिंग से रिलेटेड स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का आप लोगों को एडवांटेजेस भी पूछा जा सकता है, डिसएडवांटेजेस भी पूछा जा सकता है। तो कॉस्टिंग के सारे टॉपिक को अच्छे से कवर करके जाना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो ये दो हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे अगर मैं बात करूँ तो आपका आता है रेशो। रेशो वाला टॉपिक आपको बहुत अच्छे से करके जाना है, इसके जितने भी टाइप्स बनते हैं वो आपको अच्छे से गो थ्रू कर लेना है विद एग्जाम्पल्स। लेकिन आपसे जो, अ, रेशो वाला जो क्वेश्चन है वो किस तरीके से पूछा गया था, जैसे आईटीआर पूछ लिया, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो आपसे पूछ लिया, ठीक है, या फिर नॉर्मली आपसे रेशो पूछ लिया, या फिर आपसे इंटरेस्ट कवरेज रेशो पूछ लिया। मतलब रेशो तो आपको सारी करके जानी है, लेकिन जो पहले पूछी गई है वो ये थी, लेकिन इसके अलावा भी पूछी जा सकती है, इसलिए रेशो वाले टॉपिक को ही बोल रही हूँ, अच्छे से कर लेना, ठीक है। रेशो वाले टॉपिक को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि ये तो most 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 important topics हैं जहां से आपके, अ, क्वेश्चन बनने का हाई चांस रहता है, ठीक है। देन आफ्टर आती हूँ आपके प्राइसिंग वाले टॉपिक पे, ठीक है। प्राइसिंग, ठीक है। तो प्राइसिंग वाला जो टॉपिक है वहां से आपका क्या क्वेश्चन बनता है वो मेरे को आपको बताना है कि प्राइसिंग जो है किस तरीके से पूछ लेगा। तो प्राइसिंग के डिसीजंस, ठीक है, या नॉर्मली प्राइसिंग के बारे में, लिमिटेशंस के बारे में, तो ये वाला भी काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर मैं अकाउंटिंग की बात करूं तो अकाउंटिंग से रिलेटेड जितने भी टॉपिक आपको अपनी बुक के अंदर दिखाई देंगे आप सारे कर लेंगे, जैसे कि management accounting एमए, ठीक है, management accounting हो गया। अगर आपको अपनी बुक के अंदर कॉस्ट अकाउंटिंग का भी डिफरेंस इसके साथ में दिखे या फिर एफए का दिखे तो आपको सारी अकाउंटिंग के डिफरेंसेस इसके साथ देख लेना। अगर आपने सिर्फ डिफरेंस कर लिया तीनों का एक साथ तो समझ लेना बाहर क्वेश्चन कोई भी नहीं जाएगा। अकाउंटिंग से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हो, डिफरेंस हो, डिफाइन हो, कुछ भी हो, वो सारे इसके अंदर कवर अप हो जाते हैं, ठीक है। और अगर management accounting के फीचर्स पूछता है, मेरिट्स पूछता है, तो भी आपका आंसर कर पाएंगे, डेफिनेटली कर पाएंगे। Then after आता है रिजर्व, ये वाला टॉपिक बहुत बार रिपीट हुआ था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप मार्क कर लीजिए, रिजर्व एंड प्रोविजंस, ठीक है, ये भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। कभी कभार तो वो क्या करते हैं, आपसे सिर्फ प्रोविजंस पूछते हैं, ठीक है, और कभी कभार क्या होता है कि वो आपसे प्रोविजन ना पूछ के सिर्फ आपसे रिजर्व पूछ लेता है, या हो सकता है इसका डिफरेंस भी पूछ ले, ठीक है। तो आपको डिफरेंस करने को इसीलिए बोला जाता है ताकि आपसे वो जो है कुछ भी पूछे तो आप मेरे को इसका आंसर आता होगा। और अकाउंटिंग के अंदर जो है मैंने बताया आप लोगों को बहुत अच्छे से, आपको क्लियर होती होंगी ये सारी सारी चीजें, ठीक है। प्राइसिंग वाले में जो है प्राइसिंग डिसीजन मैंने आप लोगों को बता दिया, इसके कुछ फैक्टर्स भी आपसे पूछे जा सकते हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स हो गए, ठीक है। मतलब टॉपिक बताने का मतलब ही यही होता है, उससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स बनते हैं वो भी मैं आपको साथ में गो थ्रू करवा रही हूँ कि हाँ भाई ये चीज ऐसे होती है, राइट। तो एक्सटर्नल फैक्टर प्राइसिंग डिसीजन से रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। Then after अगर मैं बात करूँ तो वो आता है आपका मैनेजमेंट, ठीक है, management accounting वैसे मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। और कॉस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड भी क्वेश्चन अगर बनता है, यहाँ लिख रही हूँ कॉस्ट मैनेजमेंट, ठीक है, कॉस्ट को कैसे आप मैनेज करेंगे, तो वो कॉस्ट वाले टॉपिक में आ जाता है, बट स्टिल मैं फिर बता रही हूँ कि अगर आप लोग भूल जाओ तो इसको अलग से मैंने बता दिया है, ठीक है। अ, उसके बाद अगर, अगर हम बात करें तो वो आता है आपका इंडस्ट्री। इंडस्ट्री जो वाला टॉपिक जो है वो कई बार शॉर्ट नोट में भी पूछा जाता है। शॉर्ट नोट ऐसा लिख रही हूँ, ठीक है, पूरा ही लिख देती हूँ, फिर आप लोग समझ जाएंगे बाद में शॉर्ट नोट्स, ठीक है। शॉर्ट नोट में इंडस्ट्री वाला टॉपिक पूछा जाता है और भी कई सारे टॉपिक पूछे जाते हैं। शॉर्ट नोट को हमेशा मैं कहती हूँ कि one shot से कर लोगे तो डेफिनेटली समझ लेना आपका सब कुछ गो थ्रू हो गया है, सब कुछ कर लिया है आपने। कई बार सेम आता है, कई बार सेम नहीं आता, जैसे कि शॉर्ट नोट में और क्या पूछा जा सकता है वो मैं बता देती हूँ आपको। जैसे कि रिड्यूसल इनकम हो गई आपकी, ठीक है, या छोटी छोटी टर्म जो हम अपने, अ, management accounting में यूज करते हैं वो सारी पूछी जा सकती हैं। एक चीज और बताती हूँ जो है मटेरियल, आपका मटेरियल, मटेरियल वेरिएंसेस, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है।
और उसके बाद आता है आपका लास्ट टॉपिक बताती हूँ आप लोगों को, वो है आपका बजटिंग, ठीक है। बजटिंग से रिलेटेड टॉपिक आपसे कई बार पूछे गए हैं। बजटिंग में आपसे जैसे कि आपसे पूछ सकता है परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस बजटिंग क्या होता है, या फिर बजटिंग के डिफाइन, उसके टाइप्स, ये सब पूछ सकता है। इस तरीके से आपको आना चाहिए, जो कि आपको स्किप आउट नहीं करना है। या फिर शॉर्ट नोट में वो ये पूछ सकता है ट्रेंड एनालिसिस क्या होता है, ठीक है, इसको विद एग्जाम्पल आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो इस तरीके के जो टॉपिक्स थे जो कि मैंने आपको ऑलमोस्ट सारे बता दिए हैं, जो कि सारे के सारे इन्हीं में से आपका पेपर जो है वो बनने की संभावना है और इससे बाहर बनने की बहुत कम ही संभावना होगी, लेकिन मैंने आपको सारा का सारा करवा दिया है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो 99% आप लोग मान सकते हैं। और 1% मैं हमेशा कहती हूँ कि 1% एग्जामिनर का कुछ नहीं पता होता, वो क्वेश्चन को घुमा के दे तो भी आप लोगों को करना क्या है, आपने मेन टॉपिक को पकड़ना है। और अगर आपने मेन जो summary है वो कर रखी है तो डेफिनेटली आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता और अच्छे मार्क्स लाने से भी कोई रोक नहीं सकता। सो आप TELEGRAM ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे अपडेट्स मिलते रहते हैं। लाइक आपको कोई भी अपडेट आता है, क्वेश्चन पेपर आता है या फिर कोई भी चीज़ का अपडेट वहाँ मिल जाता है तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। सो मैंने पूरा का पूरा बता दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.